अमेशा की तरह ये बच्चे शाम के वक्त तैन ने निकले हैं और ये आपस में मिठाईयों और चॉकलेट्स के बारे में बात कर रहे हैं मैं तो नरकाब पोष चॉकलेट लूँगा नियानता मैं तो हर बल मिंट लूँगी पता है वो जबडों के लिए बहुत अच्छे होते हैं इतना ही नहीं वो सेहत के लिए भी बहुत अच्छे होते हैं मुझे लेमन फ्लेवर पसंद है और तुमें? मुझे मुझे पसंद है अरे हमें तो पता भी निचला हम बूरी दादी के दुकान के पास आ गए है क्या हम यहां से चॉकलेट खरी देंगे सुना है वो बहुत ही गुस्से वाली है मुझे याद है मेरे डाट कहा करते थे कि वो उन्हें बहुत डाटा करती थी डाट कहा करते थे मतलब यह दुकान इतनी पूरानी है फिर तो तुम्हारे डाट के मुताबिक वो हमें भी डाट सकती है फिक्र मत करो वो नहीं डाटेंगी अगर हम अच्छे बच्छे बन कर रहेंगे तो वो क्यों डाटेंगी अंदर कोई है आओ बच्चो अरे इतनी सारी चॉकलेट्स कैसे बच्चे हो तुम तुमने मुझे हेलो नहीं कहा हलो कैसी है आप आप कैसी है बच्चो मैं बहुत अच्छी हूँ नियांदर चॉकलेट चाहिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया दादी मा क्या तुम्हें चॉकलेट नहीं चाहिए? हाँ चाहिए तो सही पर… न्यागो तुम अभी भी तै नहीं कर पाए, ठीक है सोच कर बताना बहुत बहुत शुक्रिया तो बच्चो फेर से जरूर आना बाई बाई जरा रुको तुम सारे यह किस ने गिराया, जल्दी बताओ मैंने जान बुचकर नहीं गिराया, अपने आप गिर गया होगा मैं कोई बहाना नहीं सुनना चाहती, जल्दी से इसे उठाओ आप ही उठाता हूँ कच्रे को हमेशा कच्रे के डिब्बे में डालो सच में ये बुड़ी औरत बहुत डाटती है वो इतनी बुरी भी नहीं है, वो तब ही डाटेंगे जब तुम कोई गलत काम करोगे अब क्या हो गया? मैं बुड़ी दादी के घर अपना पर्स भूलाया अब अगर तुम वापस जाओगे तो वो तुमें ज़रूर डाटेगी अब मैं क्या करोः पता नहीं तुम अपना पर्स कैसे भूल सकते हो अगर तुम दुबारा वापस जाओगे तो वो तुमें काल कोट्री में बंद कर देगी और एक बार अगर तुम उसके अंदर चले गए तो फिर कभी बाहर की रोश्णी नहीं देख पाओगे मैं तो फस गया क्या तुम सब मेरे साथ वाने ही चलोगे मर गळा लगता है वो यह नहीं है यह लो तुमारा पर्स मानती हूँ कभी कबार अपनी चीजे रखकर बोल जाते हो मगर पर्स तो जरूरी होता है तुम्हें से कभी नहीं भोलना चाहिए कोई बात नहीं आज के बाद ख्याल रखना हाँ जरूर ठीक है अब तुम जा सकते हो अच्छा ठीक है आपका बहुत बहुत शुक्रिया बाई बाई करण्या वह-दो खुम्हें पर्ण्या जरूरूरूरू नियार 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 दादी कि पुरी दादी कि यहा旅 कि आप कर रहिँ। अब हुट कि यार कहना चाहिए हीरो होने का मतलब यह roommate कि है नहीं कि बड़ों unser debates हम बड़ों का आधर करना तुम भूल कैसे जाते हो हेलो कैसी आप हेलो मैं अच्छी हूँ मुझे बचाने के लिए तुम्हारा शुक्रिया कोई बात नहीं तुम्हें चाय पीने की इच्छा है ना बेटा आपको कैसे पर्दा चला मैंने चाय बनाई है क्या तुम मेरे साथ ब कई बूरी दादी ने उसे काल कोटरी में तो बंदने कर दिया ना या ये प्रे जए और अनधर से इंग लगा दी है तुम कैसे बच गए उस बूरी दादी ने तुम पर गुसा नहीं किया बिल्कुल किया होगा जब हम तीनों गयते तो हमें भी तो डाट पड़ी थी तो य कैसे बच सकता है तुम्हें पता है नियांदर को भी डाट पड़ी जो हम कैसे नहीं पड़ती हम किस ग ignorance अरे लेकिन नियांदर को क्यों डाट पड़ी क्यों उसने अलो नहीं कहा इस पूरे कैट टाउंड में तुम्हें बूरी डादी के अलावा एक बी ऐसा नहीं मिले जिसने नकापूश को डांटा हो खडूस बुडिया ये सब छोड़ो मुझे लगता हमें उनकी मदद करनी चाहिए बच्चो तुम लोग ठीक से सफाई करना जी हाँ वो तो नियागों ने मुझसे कहा नहीं तो मैं ऐसे काम बिल्कुल नहीं करता ये तो मैं अपने घर पर भी नहीं करता बच गया सारे बच्चे मन लगा कर सफाई करो हाँ तुम्हें मुझे टाला नाई कुटने डो नई खेर जा वापसाय नय-एन रुक जाए रुक जाए रुटारे चाहे बुडी दादी अरे वो दोनों के दोनों कहां गाय वो गए यह मैं हूँ क्या वो बहुत नाराज है हाँ बहुत क्या वो भूत है लगता है भाग गया यह क्या यह कड़ी खुली कैसे रह गई ओ कितना तेज भागता है यह लड़का समझ में नहीं आता मैं यहां आया ही क्यूं था यह तो डरावनी जगा है भस गए लगता है बादनी जा पाएंगे मुझे तो बहुत डर लग रहा है नियागों चलो रहा से यह तो खुली नहीं रहा फश्ता है यह तो यह तो तो खुली तो फिर यहँ तो अच है यह तो यह तो जजिशना यह तो फुली तो फिर यह क्या हो रहा है यह तो मेरा बैग है कोई हमारी आवाज तो सुनो हाँ नियंडर नकापोश नियंडर करो हाँ पीदोरी ने खिलके से बैग पेंका ओ लेकिन मैं नियंडर कैसे बनू यह तो यही पर है यही वक्त है नियंडर नियंडर तयार सुनो नियंडर अब तुम महारा जाओ नियंडर तुम आक है स्वे आने में देर हो गई शान्त हो जात है कि तुम की केल अग work आधे कि परिजाय ती अगर तुम्हारे मन में भूतो तो तुम्हें चारो और भूत आएंगे तो यह बात थी अच्छा तो अब जाओ और बूरी दादी से अपनी गल्ती के लिए माफी मांग कर आजाओ खबराओ मत बिना डरे बस माफी मांग लो वो तुमें नहीं डाटेंगी लेकि मुझे तोड़ी शरुम आ रही है तुम फिक्र मत करो बड़ों से अपनी गल्ती के लिए माफी मांगने में शर्म नहीं होनी चाहिए अगर हम अपनी गल्ती मान ले तो आगे बढ़ेंगे हाँ वो तो है मगर नियागो अभी भी अंदर है तुम उसकी फिक्र छोड़ दो मैं उसे बचाता हूं तुमसे जितना का प्लीज उतना करो ठीक हा मैं उस खिर्की को ठीक कर देता हूं लो अब ठीक हो गई मैं आपसे अपनी जल्दी के माफी मांगता हूं कोई बात नहीं बच्चे सुनो अब जल्दी से अपने अपने घर चले जाओ वह उन्होंने खूब दाट खाई लेकिन हर बार उनके कदम बूरी आंटी के दुखान की और खीचे चले आते उनके दुखान की बाद ही निराली थी तो दोस्तों आज के लिए बस इतना है हम लोटेंगे एक और रोमांचा कहानी के साथ अगले एपिसोड में तब तक के लिए कि अव्यू बट्वप और सबस्क्राइब एकिन